नवरात्रि से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Shraddha MH One को सब्सक्राइब करें। जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और मैं हूं मौलिका शर्मा। या देवी सर्वभूतेषु मां कालरात्रि रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। मां कालरात्रि की आज हम चर्चा करेंगे। कई लोग भयभीत होते हैं माँ का नाम सुनते ही। माँ का स्वरूप कैसा है, माँ को कौन सा भोग लगाया जाए, माँ का प्रिय रंग कौन सा है। और आज जैसा कि लगातार इस कार्यक्रम के जरिए हम अपने तमाम दर्शकों को महा उपाय भी बताते हैं, वो भी आज इस कार्यक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे। और ये तमाम जानकारियाँ लेकर आज फिर से हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। शुभारंभ करते हैं अपने इस विशेष कार्यक्रम का, आशीर्वाद लेते हैं गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका, जय माता दी।
जय माता दी।
गुरुदेव सर्वप्रथम आज आप हमें बताएं मां कालरात्रि के स्वरूप के विषय में।
माँ का कालरात्रि का जब नाम आता है ना, तो समझ लीजिए आपका मन तो प्रसन्न होता है। यहाँ पर यह सच है कि दुष्टों को, अत्याचारियों को ये रूप माँ का देखकर उनकी समझ लीजिए दिनचर्या खराब हो जाती है, उनका कुछ नहीं रहता।
बिल्कुल,
मगर भक्तों को ये मन बड़ा भाता, ये रूप माँ का मन करता है इनके इस रूप को देखता रहे।
हम्म।
जो व्यक्ति इनके रूप को निहारता है, देखता है, उसका जीवन समझ लीजिए सफल हो जाता है, उसको किसी भी प्रकार के दोष नहीं होते। इनके रूप का अगर वर्णन करते हैं, बड़ा सुंदर रूप है। सुंदर हमने इसलिए कहा कि डर भी लगता है। गर्दभ पे सवार हैं, गधे पे सवार हैं, सीधे हाथ दोनों अभय मुद्रा में हैं इनके, चार हाथ हैं इनके, और उल्टे हाथ में ऊपर एक तलवार है इनके पास, खड़क, खड़क वाली तलवार है जो गोल होती है और सीधी होती है, पहले गोल और फिर सीधी, जिसको बोलते हैं खड़क, और उस पर रक्त लगा है, रक्त से सनी हुई है वो, और लोहे का कांटा है एक हाथ में। बाल इनके बिखरे हुए हैं, बैंगनी नीला काला रंग है इनका, चमकदार काला रंग चमकदार। आंखें इनकी तीन हैं और तीनों से इतना तेज है, समझ लीजिए ये विद्युत की किरणों की तरह है।
कांटा है, हाथों में कांटे हैं इनके, उसमें किरणें निकल रही हैं, जैसे बिजली चमकती है उस तरीके की किरणें हैं। नासिकाओं से इनकी ज्वाला निकल रही है, अग्नि की ज्वाला, जैसे नीली ज्वाला निकलती है वो ज्वाला है। और अवस्था इनकी इतनी क्रोधित है कि अगर आप चित्र देखेंगे, आपके मन में आपकी ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां और मन जहां आपका असंतुलित होगा तो आपको डर लगेगा। अगर आपका मन सात्विक है, पुनः आत्मा है, आपकी पुनः आत्मा है, तो आपको ये मन बड़ा भाएगा, इनका रूप बहुत भाएगा। इनका जितना वर्णन किया जाए शास्त्रों ने, क्योंकि इन्होंने इतना संहार किया है, इतना संहार किया है कि इस संहार का कोई वर्णन नहीं है। देवी भागवत में काली का, और काली का ही वो दिन है जो इनकी उपासना रात को भी की जाती है। रात को कई गुना, हजार गुना बढ़ जाती है इनकी शक्ति। इनका मंत्र बड़ा सुंदर है, इनकी स्वरूप का वर्णन जो हमने किया, इनको देखने से जैसे बाल इनके बिखरे हुए हैं, नासिकाओं से ज्वाला निकल रही है, कांटे हैं उनमें विद्युत, उसको आप देख नहीं सकता। पापी अत्याचारी इनको देख नहीं सकता, असुर भय के मारे भाग जाते हैं, भयावह रूप है। असुर को बहुत डर लगता है इनके रूप से। ये रूप माने रखा ही इसी कारण है कि दुष्टों के अंत करने के लिए, क्योंकि जब सृष्टि में पुण्य काम बंद हो जाता है, यज्ञ पूजा पाठ अनुष्ठान बंद हो जाता है, तब माँ ऐसा रूप रखती है और समय समय पर रखती है। ये रूप के दर्शन मात्र से व्यक्ति के दुख दर्द भी दूर होते हैं।
बहुत सुंदर। मां कालरात्रि से जुड़ी कोई कथा या फिर कोई कहानी भी है तो वो भी आप हमें ज़रूर बताएं गुरुजी।
माँ कालरात्रि की बहुत कथाएं हैं, क्योंकि इन्होंने जब ये रूप लिया तो इनका रूप ऐसे नहीं आया कि ये इन्होंने एक माँ को क्रोध नहीं आता, इनका क्रोध था ही नहीं। इनका क्रोध तभी होता है कि जब इस धरती पर, इस सृष्टि पर पूजा पाठ यज्ञ अनुष्ठान, साधु हैं, महात्मा हैं, यज्ञ कर रहे हैं, अनुष्ठान कर रहे हैं, उस यज्ञ अनुष्ठान का जो बल होता है उसका मिलता है इंद्र को। कई बार ऐसे महिषासुर आए, आतताई, मधु कैटभ आए, ये राग और द्वेष हैं हमारे, मधु और कैटभ, ये राग द्वेष है। देवी भागवत में ये सब कथा मिलेंगी आपको। शुंभ निशुंभ आए, ये सब कथाएं हैं। तो उनका अंत करने के लिए जब वो वरदान इतना मांगते हैं कि हमें कोई मार ना सके, हमें देवता तो कोई मार ही नहीं सके, भाई असुर इतना तप करते हैं, इतना तप करते हैं कि वो ब्रह्मा जी से ऐसा वरदान ले लेते हैं कि हमें कोई मार ही नहीं सकता। अब मार नहीं सकता, उन्हें पता है देवी मारेगी। तो महामाई ने ये ऐसा रूप लिया कि जिसको, अच्छा इनका वाहन की बात करेंगे तो इनका वाहन भी देखें आप, इन्होंने अपना वाहन क्या बनाया, वाहन बनाया गधा। आप हाथी से आएंगे, घोड़े से आएंगे, गरुड़ पे बैठ के आएंगे विष्णु, शंकर जी की सवारी, गणेश जी की सवारी, इनकी तो सवारी बिल्कुल विचित्र है।
हम्म, बिल्कुल।
तो आप ये सोचिए, आप कर्म करते रहें, मगर कर्म करते करते जब आपके दुष्ट कर्म हो जाएंगे तब ये रूप लेती हैं माँ। और देवी भागवत में लिखा है उन्होंने फिर इनका संहार किया है, और ऐसे नहीं किया, वो जो गोल वाली गोल ऐसे होती है और फिर हाथ हाथ को ऐसे मोड़ लें और खड़क बन जाती है, उसको माँ ने फिर संहार करना प्रारंभ किया। और फिर माँ ने संहार करते करते अपने भक्तों के कल्याण के लिए, इसके बाद शांति भी हुई है, शंकर जी तक पहुंच गई थी, फिर रुकी नहीं थी माँ। ये अवस्था माँ की है क्रोधित। इस क्रोधित अवस्था को देवी भागवत में शुंभ निशुंभ जितने दानव हैं सबका माँ ने इसी रूप से संहार भी किया है। तो काली भी कहते हैं इनको, काली।
जी, माँ को जी गुरुजी, माँ को क्रोध क्यों आया ये भी बताएं आप।
क्रोध का बहुत बड़ा कारण है।
जी।
क्रोध का कारण है कि हमारे जो शरीर में है इसके अंदर राग और द्वेष हैं, मधु कैटभ वही हैं। हम काम क्रोध लोभ जब ये बढ़ेगा तभी माँ को क्रोध आएगा। संसारिक माँ बच्चे को क्रोध करती है। क्यों करती है क्रोध? क्योंकि उसका कारण है कि बच्चा जब माँ की बात नहीं सुनता। यहाँ जगत जननी क्रोध कब करती है कि जब आपसे उनके बनाए हुए प्राणियों पे अब अच्छा बर्ताव नहीं होता, अच्छा बर्ताव नहीं करते, आप उनके से अच्छे संस्कार नहीं डालते, उनके अंदर उनको सत्कर्म से हटा के तमोगुण की तरफ ले जाते हैं, राशि प्रवृत्तियां बढ़ा लेते हैं, तो संसारिक माँ को भी क्रोध आता है। ठीक इसी प्रकार जब माँ के बनाए हुए जितने संचालक हैं, जितने यज्ञ पूजा पाठ हैं, जितने अनुष्ठान हैं, उनको जब हटाया गया होता है, जब उनको दूषित करते हैं, तब माँ को आता है क्रोध। और ये स्वरूप माँ लेती हैं महामाई जगदम्बी मणि लोक की वासनी से, क्योंकि ब्रह्मा जी, विष्णु और महेश तब उनके पास पहुंचते हैं और इस रूप की कामना करते हैं। ये रूप उनका उन महामाई से मिला है जो मणिलोक की वासी होती हैं, जो 18 भुजा वाली हैं। ये जितनी भुजाओं का हमने जिक्र किया इतने दिनों में, ये सब उनकी 18 भुजाओं में से आई हैं।
और तभी इनके हर हाथ में एक और बात है, इनके एक रूप में इनके देखा है आपने कि अभय मुद्रा भी है, वो डरा नहीं रही हैं आपको, वो अभय है।
जी।
और माँ ने जिसको मारा उसका जन्म ही नहीं हुआ।
हम्म।
ये जो रूप है इसमें इनका, इसके बाद किसी का जन्म ही नहीं हुआ जिसका संहार किया माँ ने, उसको वो अपने लोक में ले गई। मगर आप दुष्टों का नाश करने के लिए और संसार में सुख का वातावरण लाने के लिए, क्योंकि माँ ने जो सृष्टि बनाई है वो चाहती हैं कि उसको संचालन फलीभूत होता रहे।
जी गुरुदेव, साधक को मां कालरात्रि किस प्रकार की शक्तियां देती हैं ये भी आपसे ज़रूर जानेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से अंतराल का। इस खूबसूरत चर्चा के साथ हम पुनः हाजिर होते हैं।
Mom, noodles?
No junk food.
छी, करेला फिर से?
चश्मा नहीं लगेगा। और जानती हो, हरी सब्जियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रोकली से इम्यूनिटी। रोज रोज वेजिटेबल्स खाओगी तो हेल्दी रहोगी।
और मेरे बालों के लिए?
हेल्दी बाल बनेंगे हर रोज प्योर रूट्स शैम्पू लगाने से।
रोज?
हम्म।
अपने बालों को रोज दीजिए वीट और सोयाबीन के पोषण से भरा प्योर रूट्स प्रोटीन शैम्पू, जिससे बाल बने मजबूत, सुंदर और घने।
जय माता दी। इस छोटे से अंतराल के बाद एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के। आज हम माँ के सातवें रूप यानी कि माँ कालरात्रि के विषय में आपको बताएंगे और इस जुड़ी तमाम जानकारियाँ लेकर आज फिर से हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। एक बार फिर से स्वागत करना चाहेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जय माता दी।
जय माता।
गुरुदेव, जैसा कि मैंने आपसे जानना चाहा था कि साधक को मां कालरात्रि किस प्रकार की शक्तियां देती हैं, ये भी आप हमें बताएं।
देखिए, आज सातवां दिन है, सातवां दिन कालरात्रि का दिन है। हमने मूलाधार से प्रारंभ किया था शैलपुत्री से, आज हम पहुंच गए बिंदी से भी ऊपर सहस्त्र में, जहां हम लगाते हैं चोटी।
हम्म।
अब आप ये समझें कि हमारी जहां चोटी होती है, जहां हमारी शिखा होती है, हमारा अब ध्यान केंद्र पहुंच गया हमारी शिखा पर, यानी कि अब हमारा पूरा शरीर जो है वो कायाकल्प हो चुका। जो योगी लोग होते हैं, हमने कई बार बताया, इन्हीं दिनों की कामना करते रहते हैं कि नवरात्रि हैं चैत्र मास के, आश्विन मास पे, जिसके हम द्वारा कुंडलिनी जागरण करेंगे।
हम्म।
आपकी कुंडलनी अगर जागरण हो जाए तो आपको साध्य और असाध्य रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा। जब तक आप इस मृत्युलोक में हैं आपको कोई रोग नहीं सताएगा। और जब काल रात्रि की बात आती है तो सहस्त्र चक्र आपका चल चुका होता है, इसमें आपका जागृत हो गई होती है, यहाँ आपकी लौ पहुँच गई होती है। हम आपको इसका एक बहुत बढ़िया दृष्टांत दिखाते हैं। हम यहाँ बैठे हुए हैं, मोलिका जी यहाँ बैठी हुई है। अब ये जाता कैसे है, चलता कैसे है?
जी।
आपने पूछा वो शक्ति आती कैसे है।
हम्म, हम्म।
मान लीजिए हम दिल्ली के आपके चैनल में बैठे हैं और यहाँ चैनल से हम जीटी करनाल रोड पर चले और जीटी करनाल रोड से पूरे रास्ते पे अगर हम जा रहे हैं, बाई रोड भी जाते हैं तो हम जम्मू पहुँचते हैं, जम्मू से कटरा पहुँचते हैं। आंख बंद कर कर हम चिंतन कर रहे हैं कि कटरा पहुँच गए। कटरे से हमने मुख्य द्वार से जहाँ बाण गंगा थी वहाँ से हम स्पर्श करके ऊपर चढ़ते हैं, चरण पादुका पहुँचते हैं, अर्धकुमारी पहुँचते हैं, माँ के भवन पहुँचते हैं, माँ के भवन के स्नान आदि से दर्शन करते हैं। तो हमारे एक भाव है मनसा वाचा कर्मणा, तो हमारी जो केंद्र है सहस्त्र है वो इतना खुल चुका है कि हम वहाँ उनके चरणों में पहुँच गए। हम तीनों पिंडियों को, काली, लक्ष्मी और सरस्वती को निहारते हैं, देखते हैं। ये हमारा जाना हुआ। और योगी लोग गए नहीं कहीं, वो मानसिक यात्रा कर ली उन्होंने। ये सहस्त्र है आपका। सहस्त्र आपको वहाँ ले जा सकता है जहाँ आप मानसिक यात्रा कर सकते हैं। मानसिक यात्रा का वही फल मिलता है जो आपको जाने से मिलता है।
जी।
इसमें दोष नहीं है, इसमें लोभ नहीं है, इसमें अहंकार नहीं है, इसमें लालच नहीं है, इसमें किसी के प्रति ईर्ष्या नहीं है, किसी से द्वेष नहीं है, कोई दोष नहीं है। दोष रहित यात्रा करी आपने हमारे साथ और उसके बाद पुनः आप प्रसाद लेकर, नारियल की भेंट लेकर घर आ रहे हैं और घर में आप या वहाँ पर भी भैरव बाबा के दर्शन करते हैं, या तो वहाँ दर्शन करते हैं या अपने घर में दर्शन करके आप कन्याओं को जमाते हैं।
बिल्कुल।
ये पूरी प्रक्रिया है। आपने सिर्फ गए नहीं, आपने अपनी मानसिक यात्रा, ये माँ की कृपा है कि आपका सहस्त्र वाला दिन जो है आपका खुल चुका। और जिस दिन आपकी ये नांद खुलती है, जिस दिन आपका ये चक्र खुलता है, उस दिन आपका कल्याण हो चुका होता है, आपको पता भी नहीं चलता।
बिल्कुल दोष रहित यदि कोई भी यात्रा की जाती है गुरुजी, निश्चित तौर पर उस पर सफलता अवश्य मिलती है। माँ को भोग क्या लगाया जाए ये भी तुरंत बता दें आप।
आज के दिन माँ के भोग में सबसे सुंदर चीज़ है वो है मधु, क्योंकि माँ है क्रोधित।
हम्म।
अगर क्रोधित है तो उसको मीठा खिलाओ और मीठे में तरल खिलाओ। शहद हम बना नहीं सकते, शहद वो मक्खियाँ बनाती हैं जिसमें रानी मक्खी बनाती है, और वो शहद माँ को आज के दिन भोग लगाने से इनकी प्रेमा भक्ति मिलती है और आप अपने दोषों से होते हो मुक्त, क्योंकि इनका मंत्र भी बड़ा सुशील है, बड़ा सुंदर मंत्र है इनका।
हम्म। जी। जी।
जयंती मंगला काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच। इनको भोग लगाओ और आप पढ़ते रहो, चामुंडाय विच चामुंडाय विच चामुंडाय विच करते रहो। जब आप चामुंडा कहते हैं ना, इसका बड़ा सुंदर अर्थ है, हम आपसे जुड़े हैं, हम आपकी शरण में आए हैं, अब मेरा कोई साथी नहीं है, कोई संगी नहीं है, मेरा कोई आसरा नहीं है, मेरा सहारा नहीं है, आप हैं। चामुंडाय विच, मेरी आप विनती स्वीकार करो। ये बड़ा सुंदर है, इसका भाव सुंदर है। आप मंत्र करते रहें, ये नहीं कि आपने आपने खाली मंत्र ले लिया, मंत्र पढ़ रहे हैं, मुंह से उच्चारण निकल रहा है, मगर आपका भाव प्रकट होना चाहिए।
जी, माँ का शुभ रंग क्या है ये भी आप हमें बताएं गुरुजी।
आज माँ का रंग बहुत सुंदर है। आज माँ का रंग है बैंगनी।
हम्म।
बैंगनी रंग का आप, क्योंकि माँ का आज रूप भी बैंगनी है, थोड़ा काला और बैंगनी है ना माँ का, तो आप बैंगनी रंग का इस्तेमाल, इनके पुष्प चढ़ाएं। कांटे में से विद्युत की किरणें निकलती हैं, कभी उसे ध्यान से देखना, वो बैंगनी दिखती है फिर। तो आज माँ का रंग, माँ का स्वरूप जिस हिसाब से है, तो उसके रंग का वस्त्र धारण कर सकते हैं और उस आसन पे बैठकर रुद्राक्ष की माला से आज करें जाप। आज विशेष रूप से रुद्राक्ष की माला, क्योंकि यहाँ अगर इनको कोई शांत कर सका, कथाओं में है कि सिर्फ हमारे चंद्रमौली आशुतोष भगवान ही शिव शांत कर सकते हैं और कोई शांत नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ इनके पास जो है आज, इनका जो वेग है, इनका जो तेज है, इनका जो क्रोध है, वो नहीं शांत कर सकता कोई, सिर्फ चंद्रमौली आशुतोष भगवान शिव।
जी जी जी, आज के दिन से जुड़ा महा उपाय क्या है ये भी बता दें आप।
आज का बड़ा सुंदर उपाय है। आज के दिन सबसे पहले तो आप एक करोड़ लोगों को मकान और भोजन की व्यवस्था कराएं, वो है दान, उसके बराबर एक गोले में भरो पंजीरी और पार्क में लगा दो, सबसे आसान उपाय। दूसरा उपाय, अब क्योंकि कन्या पूजन करना है तो आपने चींटियों को दे दिया, काली होती हैं चींटियां। अब दूसरा उपाय क्या करना है आपने, नारियल चुनरी माता के श्रृंगार का सामान और साथ में चौलाई के लड्डू आज के दिन, और छोटी सी शहद की शीशी कि कन्याओं को प्रसाद स्वरूप वितरण करो, कम से कम सात कन्याओं को, और एक कन्या को पोशाक भेंट करो, उसके चरण छुओ, उसके चरण छू के या देवी सर्वभूतेषु शांति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, शक्ति रूपेण संस्था, विद्या रूपेण संस्था, बुद्धि रूपेण संस्था, लक्ष्मी रूपेण संस्था, जिसकी आप बहुत देर से इंतजार करते हैं कि लक्ष्मी जी का तो नाम बताया ही नहीं।
ये इनका पूजा का विधान है।
जी, आज के इस कार्यक्रम से जुड़ा संदेश क्या देना चाहेंगे ये भी बताएं गुरुजी।
ईश्वर खुद ही करता है, महामाई खुद ही करती है अपने बच्चे की निगरानी। नया तकिया, नया मंजर, नया दाना, नया पानी, जब आपसे न सुलझें आपके उलझे हुए धंधे, तो महामाई के इंसाफ पे छोड़ दे है बंदे, वही आपकी मुश्किलें आसान करेगी। जो आप सुम खुद नहीं कर सके वो महामाई खुद करेगी। ये बहुत सुंदर संकेत है। आप सिर्फ उसके इंसाफ पे छोड़ दें, खुद करने का प्रयास ना करें। बस आप तो क्या बुद्धि निर्मल और निश्चल बना के रखो, सब आपके लिए सरलता से प्राप्त होगा।
बहुत खूबसूरत बात आज इस कार्यक्रम के जरिए आपने हमें और साथ ही साथ हमारे तमाम दर्शकों को बताई। आज के इस खास कार्यक्रम में आपकी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे। जय माता दी।
जय माता दी।
चलते चलते एक बार फिर से बता दें, कल हम फिर हाजिर होंगे, जी हाँ, माँ के आठवें स्वरूप माँ महागौरी के साथ। आज के इस खास कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त। जय माता दी।